सो हे गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप अपने lungs ko किस तरीके से मजबूत बना सकते हैं। अगर आपने अपने lungs को मजबूत बना लिया तो आप काफ़ी सारी बीमारियों से बच सकते हैं, जैसे कि pneumonia, tuberculosis, asthma, corona virus, lung fibrosis, pleural effusion जिसको हम फेफड़ों में पानी भरना कहते हैं, और लंग इन्फेक्शन। तो ये सारी जो बीमारियां हैं, ये बीमारियां तब होती हैं जब आपके lungs जो है कमज़ोर रहते हैं, ठीक है। तो अगर आपके lungs मजबूत हो जाएंगे, strong हो जाएंगे, तो आपको ये सारी बीमारियां नहीं होंगी, आप इन सारी बीमारियों से बच सकते हैं। तो आप किस तरीके से अपने lungs ko strong बना सकते हैं, मजबूत बना सकते हैं, वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो में मैं आपको 10 चीज़ें बताऊंगा जिनका आपको सेवन करना है, जिसकी मदद से आप अपने lungs को फिर से नया जैसा बना सकते हैं, बिल्कुल ही मजबूत बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उसमें जो सबसे पहला है, आपको ओमेगा थ्री फैटी एसिड का उपयोग करना है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड जो है सबसे ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स और मछलियों में पाया जाता है। ड्राई फ्रूट्स में भी काफ़ी कुछ आता है, जैसे कि काजू, बादाम, किशमिश, अखरोट, पिस्ता। तो इसमें जो अखरोट है ये आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा क्योंकि इसमें ज़्यादा मात्रा में omega three fatty acid present रहता है। तो इसका सेवन आपको सुबह सुबह करना है, आप 2 से 3 अखरोट का सेवन आप कर सकते हैं। ओके, और जो दूसरा है नॉनवेज में, तो अगर आप नॉनवेज का सेवन करते हैं तो मछली का सेवन आपको ज़रूर करना है क्योंकि इसमें ज़्यादा मात्रा में omega three fatty acid present रहता है, जो कि आपके lungs को काफ़ी ज़्यादा strong बनाता है, आपकी बॉडी को फिट रखता है। ओके, जो दूसरा है उसमें आपको फलों का सेवन करना है। फलों में जैसे कि आप सेब, खुबानी, बेरीज, गाजर, अनानास और क्रैनबेरी, तो ये सारी चीज़ें हैं जिनका आप सेवन कर सकते हैं। इसमें जो गाजर है इसका सेवन आप सुबह या फिर दोपहर में कर सकते हैं। इसका जूस बना करके पियेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा। और जो अनानास और क्रैनबेरी है इसका सेवन आपको रात में करना है, खाना खाने के बाद में। ओके, तो इन सब चीज़ों का आप सेवन करिए, काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ यही फल खाने हैं, और भी जो सीजनेबल फल होते हैं जो मार्केट में आपको अवेलेबल हैं उन फलों का भी आप सेवन कर सकते हैं। ओके, जो तीसरा है उसमें आपको ब्रोकली का सेवन करना है। ब्रोकली भी आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रेजेंट रहता है, जो कि आपके lungs के साथ साथ पेट के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा। ओके, जो फोर्थ है उसमें आपको बीन्स का सेवन करना है। बीन्स में भी हाई मात्रा में न्यूट्रिएंट्स, प्रोटीन प्रेजेंट रहते हैं, जो कि आपके lungs के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा, आपके lungs को मजबूत बनाएगा। जो फिफ्थ है उसमें आपको लहसुन का सेवन करना है। लहसुन के फायदे जो हैं आप सभी जानते ही हैं कि एक तरीके से एंटीबायोटिक की तरह काम करता है। तो अगर आप मेट्रो सिटी में रहते हैं, एक पोल्यूटेड एरिया में रहते हैं जहाँ पर पोल्यूशन ज़्यादा है, तो आपको लहसुन का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि ये बैक्टीरिया, वायरसेस, फंगी को मारता है, जो कि आपके lungs को काफ़ी ज़्यादा मजबूत भी बनाता है। ठीक है, जो सिक्स्थ है उसमें आपको हल्दी का सेवन करना है। देखिए, हल्दी का सेवन आप सब्जियों में तो करते ही हैं, साथ ही साथ इसका सेवन आपको दूध में डाल कर के भी करना है। तो डेली रात में आप दूध में हल्दी मिला लें और इसका सेवन करें गरम-गरम, तो काफ़ी ज़्यादा आपके lungs को फ़ायदा करेगा, आपके lungs को मजबूत बनाएगा। जो सेवन्थ है उसमें आपको ग्रीन टी का उपयोग करना है। देखिए, ग्रीन टी के फ़ायदे जो हैं आप सभी जानते हैं, आपकी बॉडी को बैलेंस रखता है, आपकी बॉडी को फिट रखता है। सेम इसी तरीके से आपको अपने lungs को मजबूत बनाने के लिए भी ग्रीन टी का सेवन करना है। ओके, जो एट्थ है उसमें आपको शहद का सेवन करना है। शहद के फ़ायदे आप सभी जानते ही हैं, तो इसका सेवन आप ज़रूर करिए। इसका सेवन आप कभी भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो नाइन्थ है उसमें आपको काढ़े का सेवन करना है। काढ़े में आपको तीन चीज़ें ज़रूर डालनी है, अदरक, तुलसी और पुदीना। तो ये तीनों चीज़ें आपको ज़रूर डाल के काढ़ा बना करके पीना है। अगर आप काढ़ा नहीं पी सकते, आपको अच्छा नहीं लगता, तो आप जो चाय पीते हैं उसमें ये तीनों चीज़ें डाल करके आप चाय बना करके पी सकते हैं, ठीक है। किसी भी तरीके से इसका सेवन करिए, लेकिन करना ज़रूर है, आपके lungs को मजबूत बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है। ओके, और जो टेंथ है उसमें आपको च्यवनप्राश का सेवन करना है। च्यवनप्राश जो है आयुर्वेदिक गुणों से बना हुआ है, तो इसका सेवन आप सुबह सुबह करिए गरम गरम दूध में, जो कि आपके lungs को मजबूत बनाने में काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा। ओके, अब आइए जानते हैं कि lungs को मजबूत बनाने के लिए आपको कौन-कौन से Yoga करने चाहिए। उसमें जो सबसे पहला है आपको अनुलोम विलोम करना है। उसको किस तरीके से करना है आप सभी जानते भी होंगे, काफ़ी पॉपुलर Yoga है ये। आपको अंगूठे से एक नाक को दबाना है और दूसरे नाक से आपको सांस लेनी है। फिर छोड़ते वक्त जिस अंगूठे से आपने जो नाक दबाया था उस नाक से आपको वो सांस छोड़नी है, ठीक है। इस Yoga को आपको बिल्कुल ही आराम से करना है, ठीक है, जल्दबाजी में नहीं करना है। जो दूसरा है उसमें आपको ब्रीथ होल्डिंग एक्सरसाइज करनी है। इस एक्सरसाइज को आपको किस तरीके से करना है, जैसे कि आपको बहुत ही धीरे से सांस लेनी है और उस सांस को आपको रोक के रखना है कम से कम 20 सेकंड तक, ठीक है। अगर आप कम रोक पा रहे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर आप ज़्यादा रोक पा रहे हैं, ठीक है, तो, तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वो और अच्छी बात है कि आपके lungs जो है वो काफ़ी ठीक है, ठीक है। तो जब आप रोकेंगे 20 सेकंड तक, उसके बाद आपको आराम से छोड़ना है। इससे पता क्या लगेगा, अगर आपके सेकंड जो है वो कम है, मतलब कि आप सिर्फ 10 सेकंड या 15 सेकंड ही रोक पा रहे हैं, मीन्स कि आपके lungs जो है काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्टेड हो गए हैं। और अगर आप ज़्यादा रोक पा रहे हैं तो मीन्स कि आपके lungs जो है काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है, ठीक है, ठीक है। तो इस एक्सरसाइज को आप करिए जिससे कि आपके lungs की जो कैपेसिटी है वो बढ़ जाएगी। ओके, जो तीसरा है उसमें आपको काउ पोज Yoga करना है। किस तरीके से, उसमें आपको एक चटाई बिछा लेनी है, उसके बाद आपको घुटने और दोनों हाथों के बल आपको बैठ जाना है। फिर दोनों हाथों और पैरों के बीच में आपको डेढ़ फीट का जो डिस्टेंस होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको अपने गर्दन को उठाना है और 10 से 15 सेकेंड तक आपको रोक के रखना है। फिर उसके बाद आपको वापस से उसी पोजीशन में आ जाना है, ठीक है। इस Yoga को आप करिए, ये भी आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा। जो फोर्थ है उसमें आपको स्लो ब्रीदिंग Yoga करना है, ठीक है। ये किस तरीके से किया जाता है, देखिए इस टाइम पर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो अभी आप नॉर्मल सांस ले रहे हैं ना। एक आम इंसान जो है वो नॉर्मल सांस लेता है, फटाफट लेता है, फटाफट छोड़ देता है, ठीक है। इस तरीके से आपको नहीं करना है, आपको प्रॉपर तरीके से बैठना है। आधे घंटे तक इस Yoga को आपको करना है। लंबी सांस लेनी है, बिल्कुल ही धीरे और बिल्कुल ही धीरे धीरे छोड़नी है। उत-, जितना फूलेगा उतना ज़्यादा फायदा है, ठीक है। इस Yoga को करिए, ये भी काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा, आपकी lungs की जो कैपेसिटी है वो भी बढ़ाएगा। और जो फिफ्थ लास्ट है उसमें आपको कार्डियो एक्सरसाइज करना है। कार्डियो एक्सरसाइज जो है काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है, क्योंकि इस एक्सरसाइज में जो है आपको जल्दी जल्दी सांस लेना पड़ता है, ठीक है। तो इससे भी आपकी lungs की जो कैपेसिटी है वो बढ़ती है। ओके, तो इस video में मैंने आपको बताया कि lungs को मजबूत बनाने के लिए आपको क्या क्या चीज़ें खानी चाहिए और साथ ही मैंने आपको Yoga बताया। तो video आपको कैसी लगी ये मुझे आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मैं Instagram की आईडी जो है डिस्प्ले कर रहा हूँ, आप वहाँ जा करके मुझसे बात कर सकते हैं। ओके, तो बस फिलहाल आज की इस video में इतना ही। अगर आपको ये video पसंद आई हो तो इस video को जरूर से जरूर लाइक करें, हमारे channel को जरूर सब्सक्राइब करें और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much.